So topic for the day is secure shell SSH, right? First we will discuss what is SSH. After that ये Transport layer पे कौन सा प्रोटोकॉल यूज करता है, पोर्ट नंबर क्या यूज करता है, उसके बाद मैं आपको इसको कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। तो SSH is a SSH is a protocol protocol which is used to which is used to take remote access remote access of networking device networking device right. Networking device का रिमोट एक्सेस के लिए यह प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। जिस तरीके से telnet का यूज होता था, बट telnet के साथ क्या प्रॉब्लम था कि उसमें प्लेन टेक्स्ट में आपका डेटा क्या हो रहा था, ट्रांसफर हो रहा था इंटरनेट के ऊपर, नेटवर्क के ऊपर, तो कोई भी हैकर आपके डेटा को रीड कर सकता था। तो उसके बाद जो प्रोटोकॉल आया था ssh, इसके अंदर में इनक्रिप्टेड फॉर्म में आपका डेटा क्या होता है, नेटवर्क के ऊपर में ट्रेवल होता है, राइट। पोर्ट नंबर क्या यूज करता है, पोर्ट नंबर पोर्ट नंबर होता है आपका 22। ssh जो पोर्ट नंबर का यूज करता है वो है 22। And TCP, TCP at layer layer 4, right. Layer 4 पे टीसीपी प्रोटोकॉल यूज होता है। किस लिए काम होता है, रिमोट एक्सेस के लिए। जैसे अगर मेरे पास एक डिवाइस है कहीं पे दूसरे लोकेशन पे, सपोज कि ये मेरा एक राउटर है जो कि है कहाँ पे, मुंबई में, मुंबई में, ओके। और एक राउटर है मेरे पास जो कि कहाँ पे है, दिल्ली में, राइट, दिल्ली में। ये दोनों के बीच में मुझे कनेक्टिविटी कौन दिया है, आईएसपी, राइट। और सपोज करिए कि इस राउटर के साथ मेरे स्विच के साथ मेरा इधर कंपनी के यूजर कनेक्ट है, राइट, और यहाँ भी स्विच के साथ मेरे यूजर कनेक्ट है, राइट। नाउ मैं एक एक पीसी से यहाँ से क्या करूंगा, इस राउटर की एक्सेस ले लूंगा दिल्ली की, दिल्ली के राउटर का, और इस राउटर से मैं फिजिकली कहाँ पे हूँ, दिल्ली में, बट मुझे कॉन्फ़िगर कौन से राउटर को करना है, वो राउटर जो कहाँ पे प्रेजेंट है, मुंबई में। तो मैं इस राउटर से क्या करूंगा, ssh लूंगा इस राउटर का, राइट, मुंबई के राउटर को। हम देखेंगे किस तरीके से इसको हम कॉन्फ़िगर करेंगे। पहले इस राउटर के ऊपर में मुझे क्या करना पड़ेगा, ssh सर्विस इनेबल करना होगा, ओके। बट अगर मैं यहाँ पे पैकेट ट्रेसर के ऊपर ये प्रैक्टिकल करूंगा तो मैं डायरेक्ट राउटर का सीएलआई एक्सेस लेके भी कर सकता हूँ। आप रियल में कैसे करोगे, इसका कंसोल के थ्रू एक्सेस लोगे इस राउटर का, दिल्ली के राउटर का, राइट, और उसके बाद आप ssh लोगे मुंबई के राउटर का। हम लोग देखते हैं प्रैक्टिकल करके। सबसे पहले आप ये समझ गए होंगे कि आपका ssh है क्या। SSH is a protocol which use port number 22 and TCP protocol at transport layer, right, remote access के लिए। तो जब यहां से मैं एक्सेस लूंगा इस राउटर को, तो इसके ऊपर में जो मेरा डेटा फ्लो होगा वो डेटा मेरा इनक्रिप्टेड फॉर्म में रहेगा, राइट, इनक्रिप्टेड फॉर्म में रहेगा। अगर अटैकर उसको अटैक कर भी लेता है तो डेटा को वो रीड नहीं कर पाएगा। telnet में क्या हो रहा था, प्लेन टेक्स्ट में हमारा डेटा ट्रांसफर हो रहा था, राइट। तो उसके लिए इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए मैं ओपन करता हूँ पैकेट ट्रेसर, और पैकेट ट्रेसर के ऊपर में मैं लेता हूँ दो राउटर, दो राउटर ले लिया यहाँ पे मैंने, और दोनों राउटर को क्या कर देता हूँ मैं, कनेक्ट। अब मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना होगा दोनों राउटर के ऊपर। तो मैं सी एल आई एक्सेस लिया राउटर वन का, now no enable configure terminal interface fast ethernet zero slash zero no shutdown and IP address. Suppose मैं ten dot zero dot zero dot one IP address use कर रहा हूँ, two fifty five dot zero dot zero dot zero. इस राउटर के ऊपर में मैं आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर दिया हूँ। मैं होस्ट नेम चेंज करके इसको कर देता हूँ दिल्ली, राइट। ये मेरा कहाँ का राउटर है, दिल्ली का राउटर है, हो गया। आफ्टर that इस राउटर की, इस राउटर के ऊपर में मुझे आईपी एड्रेस क्या करना होगा, कॉन्फ़िगर करना होगा। So no enable configure terminal interface fast ethernet zero slash zero no shutdown IP address. यहाँ पे मैं आईपी एड्रेस ten dot zero dot two configure कर रहा हूँ। Okay, enter. IP address configure हो चुका है। इसका मुझे क्या करना है, होस्ट नेम चेंज करके मुंबई करना है, राइट, मुंबई। ये मेरा राउटर कहाँ का है, मुंबई का राउटर है, राइट। अब इस राउटर के ऊपर में मुझे क्या करना होगा, ssh इनेबल करना होगा। तो देखिए ssh इनेबल करने के लिए क्या कमांड है। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक डोमेन नेम देना होगा, IP domain name, right. Domain name अगर सपोज करिए डोमेन नेम मैंने दे दिया PM networking, right, PM networking domain name दे दिया मैं यहाँ पे। सेकेंड कमांड यहाँ पे क्या चलेगी, यूजर नेम और पासवर्ड आपको सेट करना होगा, right. User name, user name suppose करो कि मैं दे देता हूँ ccna और पासवर्ड, पासवर्ड मैंने क्या दिया वन टू थ्री। ऐसा तो नहीं होगा कि इस राउटर की जिसको आईपी एड्रेस पता होगा वो इसका ssh एक्सेस ले सकता है, इसीलिए मुझे यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पे क्या करना है, लगाना है। After that line, line V T Y zero four, that means zero four मतलब कि पांच यूजर एक साथ में पांच डिवाइस से क्या कर सकते हैं, इस डिवाइस को एक्सेस कर सकते हैं। Zero one two three four, right, मतलब पांच लाइन यहाँ पे मैं क्रिएट कर रहा हूँ। अगर मैं जीरो करूँ तो यहाँ पे एक लाइन क्रिएट कर रहा हूँ। मेरा को एक ही, एक ही डिवाइस से एक्सेस लेना है तो जीरो से ही काम हो जाएगा, राइट। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, enter. Okay, after that log in, local, right. ये इतने कमांड चलेंगे आपके इस राउटर के ऊपर में। आफ्टर दैट एग्जिट, और यहाँ पे एक प्रिविलेज मोड में इनेबल पासवर्ड कमांड चलाऊंगा वन टू थ्री, राइट। यहाँ पे मैंने पासवर्ड रख दिया one two three, okay. And last command क्या रहेगा आपका, इनक्रिप्टो। और अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाओगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिल रहे हैं आपको बहुत, यहाँ पे key, after that again question mark लगाओगे generation and R S A, right. ये कमांड कहाँ पे चलाओगे आप, प्रिविलेज मोड में, उस राउटर के ऊपर में जहाँ पे आप SSH इनेबल करना चाहते हो, राइट। अब यहाँ पे SSH इनेबल हो चुका है, ओके, यस, यहाँ पे SSH इनेबल हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, मुझे कहीं से इसका एक्सेस लेना है, राइट। सो सपोज इस राउटर से जो दिल्ली के दिल्ली में जो राउटर है वहाँ पे मैं अवेलेबल हूँ, वहाँ से मैं क्या करूँगा, उस राउटर के थ्रू इसका एक्सेस लूँगा, राइट। तो ये बाय डिफॉल्ट अभी तो मैं किस में कर रहा हूँ, पैकेट ट्रेसर में, तो यहाँ से मैं डायरेक्ट सी एल आई एक्सेस भी ले सकता हूँ। बट रियल सिनेरियो में क्या होगा, आपको पीसी से कंसोल के थ्रू कंसोल के थ्रू आपके दिल्ली के राउटर का एक्सेस लेना पड़ेगा, राइट। तो मैं कंसोल के थ्रू एक्सेस लेता हूँ ताकि आपको रियल एनवायरनमेंट में किस तरीके से काम होगा ये पता चले, राइट। देखो मैं इस पीसी पे क्लिक किया, डेस्कटॉप एंड टर्मिनल, राइट, और जो बाय डिफॉल्ट आपका सिलेक्ट है वही रहने देना है आपको, ओके कर देना है, ओके। देखो एंटर, कहाँ का एक्सेस मुझे मिला है, दिल्ली के राउटर का। दिल्ली के राउटर का मैं क्या किया हूँ, एक्सेस लिया हूँ, किसके थ्रू, कंसोल के थ्रू, ओके। अब मैं यहाँ से क्या चाहता हूँ, जो मुंबई में राउटर है उसके ऊपर में मैं कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना चाहता हूँ, राइट। जो मुंबई के ऊपर में राउटर है उसके ऊपर में मैं कुछ कॉन्फ़िगर करना चाहता हूँ। तो कमांड क्या रहेगी, ssh, ये कमांड कहाँ पे चलेगी आपकी, प्रिविलेज मोड में, राइट। ssh माइनस एल, और इसके बाद अगर आप क्वेश्चन मार्क्स लगाते हो तो राइट, तो आपसे नाम पूछ रहा है, यूजर नेम आपने क्या रखा था, CCNA, CCNA। उसके बाद फिर क्वेश्चन मार्क लगाओ तो आपसे पूछ रहा है कि आईपी एड्रेस और होस्ट नेम ऑफ रिमोट, जिसका आप एक्सेस लेना चाहते हो उसका आईपी एड्रेस क्या है। तो आपको आईपी एड्रेस पता होगा तभी तो आप एक्सेस ले पाओगे। तो आईपी एड्रेस क्या है, ten dot zero dot zero dot two, और मैंने सिंपली यहाँ पे क्या करूंगा, एंटर, राइट। अब मुझसे ये क्या पूछ रहा है, पासवर्ड। पासवर्ड क्या मैंने रखा था, वन टू थ्री। मुझे देखिए मुंबई के राउटर का क्या हो चुका है, एक्सेस मिल चुका है। पहले मैं दिल्ली के राउटर पे था, अब मुंबई पे आ गया। अब यहाँ पे मैं कमांड चलाता हूँ एनेबल, तो एनेबल में मैं पासवर्ड लगाया था, राइट। एनेबल पासवर्ड क्या था, वन टू थ्री, राइट, एंटर। उसके बाद देखिए मुझे मुंबई की राउटर की क्या हो चुकी है, एक्सेस मिल चुकी है। अब मैं कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे कर सकता हूँ। आईपी एड्रेस मुझे देखना है, मैं देख सकता हूँ यहाँ पे आईपी एड्रेस ये कॉन्फ़िगर है। मैं चाहता हूँ कि राउटर जो मुंबई का राउटर है उसके ऊपर मैं फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश टू के ऊपर मैं आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना कर सकता हूँ। कॉन्फ़िगर टर्मिनल, Interface fast ethernet zero slash one, no shutdown and IP address क्या दूंगा, ten dot zero dot zero dot ten का तो लेगा नहीं, नेटवर्क ओवरलैप हो जाएगा, twenty dot zero dot zero dot one, two fifty five dot zero dot zero dot zero, enter, right. तो यहाँ पे मैं आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर दिया। तो इस राउटर की सारी की सारी कॉन्फ़िगरेशन मैं यहाँ से कर सकता हूँ, इस पीसी से, राइट, मतलब इस राउटर से। अब इसके बीच में कितने भी राउटर लग रहे थे उससे मुझे मतलब नहीं है। अगर मेरी कनेक्टिविटी है और मुझे इसकी आईपी एड्रेस पता है, पासवर्ड पता है, यूज़र नेम पता है, तो मैं इसका ssh ले सकता हूँ, राइट। अब इस राउटर पे अगर आप जाओ और एक यहाँ पे कमांड चलाओ, show running configuration, show running configuration, तो यहाँ पे आपने आपको दिख जाएगा कि आपने क्या किया है, ssh इनेबल किया है, राइट। आईपी ssh वर्जन 1, कौन सा वर्जन है, वर्जन 1। आईपी डोमेन नेम क्या रखा था मैंने, PM networking, ओके। ये मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर किया हुआ हूँ इस राउटर के ऊपर में ssh। अब कहीं से भी कोई भी क्या कर सकता है, इसका एक्सेस ले सकता है ssh। मैंने पहले, इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था telnet, राइट, कि telnet किस तरीके से हम कॉन्फ़िगर करते हैं, और इस वीडियो में मैंने आपको बताया ssh। Telnet और ssh में दोनों में डिफरेंस क्या है, बस दोनों का काम होता है रिमोट एक्सेस के लिए, बस डिफरेंस ये है कि इसमें आपका डेटा प्लेन टेक्स्ट में क्या होगा, आपका डेटा प्लेन टेक्स्ट में क्या होगा, ट्रांसफर होगा, राइट, प्लेन टेक्स्ट में। और यहाँ पे ssh में क्या होगा, आपका डेटा इनक्रिप्टेड फॉर्म में, इनक्रिप्टेड फॉर्म में क्या होगा, ट्रेवल होगा, राइट। तो अगर अटैकर यहाँ पे आपका डेटा को कैप्चर करता, करता है, telnet अगर आप यूज कर रहे हो तो वो रीड कर सकता है डेटा का, बट अगर आप ssh यूज कर रहे हो तो वो रीड नहीं कर पाएगा, बिकॉज आपका डेटा क्या रहेगा, इनक्रिप्टेड रहेगा। होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम लोग ssh को कॉन्फ़िगर करते हैं, ओके। और telnet भी आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया दोनों, प्लीज वीडियो को एक लाइक करो ताकि मुझे पता चले कि आपको समझ में आ गया है, ठीक है। अगर और कोई टॉपिक ऐसा रह गया हो जिसमें आपको कंफ्यूजन रह गया हो, टॉपिक कमेंट करिए मुझे नीचे, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, ठीक है guys. Thank you, bye bye.